कुछ ऐसी हो सकती है पहले मैच में मुंबई इंडियन्स की प्लेइंग लेवें IPL 2021 के लिए होने वाली नीलामी 18 फरवरी को चैन्नी में हो चुकी है जहां आठ टीमों ने दुनिया भर के 292 कृकेटर्स पर आठ टीमों ने दाव लगाया इस साल हुई नीलामी में कुछ योवा खिलाडियों की किस्मत खुली तो वहीं कुछ दिगज खिलाडियों को नीलामी में वेरंग ही रहना पड़ा और कोई खरीदार नहीं मिला इनी मैंसे एक नाम है न्यूजिलेंड के दिगज बल्लेबास मार्टिन गुप्टिन का इस खेल में हम बात करेंगे मौजूदा चेंपियन मुंबई इंडियन्स के पहले मैच की संभावित प्लेंग 11 के बारे में बीते साल टूनमेंट अपने नाम करने वाली मुंबई ने इस साल की मिनी ओक्सन में साथ खिलाडियों को अपने साथ जोड़ा है इसके अलावा इस साल मुंबई इंडियन्स में शामिल होने वाले जो युवा खिलाडी अरजुन तेंदुलकर चर्चा का केंदर बने हुए हैं तो चलिए एक नजर डालते हैं इस साल की मुंबई की पहले मैच की संभावित प्लेंग 11 में ये हो सकती है चेंपियन टीम की मजबूती और कमजोरी आईपियल की पांच वार की टीम मुंबई इंडियन्स के लिए कप्तान रोहिश शर्मा का कप्तानी और वरलिवाजी इस सीजन में काफी अहम भूमी का निवा सकती है इसके लावा ओल राउंडर हार्डिक पांडिया भी गैंद और बले दोनों से टीम के लिए अपना योगदान देकर संभावनाएं बढ़ा सकते हैं बेस्ट इंडियस के दिगर्ज ओल राउंडर किरॉन पोलाड और गैंद वाजी में जस्पीत बुमरा भी टीम को मजबूती देते नजर आ सकते हैं मुंबई इंडियन्स की कमजोरी मुंबई इंडियन्स में शामिल कई अंतरराष्टे क्रिकेटर्स की मौजूदा फॉर्म भी लिहाज से टीम की चिंता का सबब बनी हुई है इन खिलाडियों में कुईंटन डिकोक एक बड़ा नाम है जिन्होंने बीते कुछ समय में शाहुत अफ्रीका के लिए जादा बहतर प्रदर्शन नहीं किया है इसके लावा टीम के लिए घरेलू क्रिकेट में आउट आफ फॉर्म चल रहे क्रिकेटर्स भी परेसानी की बज़े बन सकते हैं टीम की गेंदवाजी और बल्लिवाजी मुंबई को पांच बार IPL की ट्रोफी जिताने में इसके बल्लिवाजों की काफी एहम भूमी कर आई है इन बल्लिवाजों में खुद कप्तान रोह श्यरमा, ओल राउंडर हर्दिक पांडिया गरेलुकरकेटर सुर्कुमार यादव और केरी वियाई दिगस किरॉन पोलार्ट टीम की टूनमेंट आगे बढ़ाने की उम्मीदों को बल्ल दे सकते हैं अगर गैंदवाजी बिभाग की बात करें तो मुंबई के लिए भारते टीम के मुखे तेज गैंदवाज जस्पीद बुमरा, कीवी तेज गैंदवाज एडम, मिल और जैम्स, नीसम जैसे गैंदवाज चेंपियन टीम की एक बार फिर से टाइटल तक पहुंचने की उम्म अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार